हेलो बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल कक्षा गणित में। बच्चों, चैप्टर नंबर दूसरा, प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन, बहुत ही आसान और छोटा चैप्टर, ठीक है। यहां से दो या तीन नंबर के केवल प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। आसान आसान से छोटे छोटे प्रश्न होते हैं। इसका हमने पहले वाले वीडियो में पूरा इंट्रोडक्शन दिया है, उसके उदाहरण सहित पूरे उदाहरण वहां पर कंप्लीट करे हैं और साथ साथ में पूरा बेसिक भी कंप्लीट किया है। आई होप वो आपने समझ लिया होगा, पढ़ लिया होगा। बाय the way अगर नहीं पढ़ा है तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया, उसको जरूर पढ़ लें। वहां से अगर आपने उस बेसिक को कंप्लीट कर लिया, छोटे छोटे प्रश्न हैं, बिल्कुल एकदम हलवा हलवा बिल्कुल आप कर सकते हो बड़े आराम, ठीक है। तो बच्चों स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। और ये पहला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए तो ये जो पहला प्रश्न है इसमें लिखता है sine inverse one minus x minus two sine inverse x बराबर पाई बाई टू, तो एक्स का मान बताओ। सिंपल सा काम है। देखो क्या करना है, यहां पर हम मान लेते हैं, यहां पर मान लेते हैं कि साइन इनवर्स एक्स है उसको हम थीटा मान लेते हैं, ठीक है। अगर साइन इनवर्स एक्स को थीटा मान लिया तो यहां से एक्स बराबर साइन थीटा निकल आएगा, ये तो बिल्कुल सही बात है, है ना। फिर अब क्या करना है, यहां पर ये एक्स का मान साइन थीटा यहां रख देना है, ठीक है। रख देते हैं तो कुछ साइन इनवर्स हमारा ज्यों का त्यों, ब्रैकेट में वन माइनस और ये एक्स, एक्स की जगह पर हम साइन थीटा लिख दें, बराबर का निशान, देखो माइनस ये ज्यों का त्यों, टू हमारा ज्यों का त्यों, साइन इनवर्स एक्स को हमने थीटा माना है, बराबर इधर पाई बाई टू। अब ये माइनस का है ना टू थीटा, तो इधर ले जाओगे प्लस का हो जाएगा, इसमें तो कोई समस्या नहीं। आगे यहां पर देखो इसको ऐसे लिख दें, sine inverse one minus sine theta और बराबर में यहां पर हो जाएगा pi by two plus two theta हो जाएगा। बोलो इतनी बात ठीक है बच्चों। अब यहां पर साइन इनवर्स को इधर ले जाओगे तो यहां पर इसको ऐसे लिख सकते हैं वन माइनस साइन थीटा बराबर साइन में pi by two plus two theta लिख सकते हैं। देखो यहां से साइन इनवर्स है ना, इधर जाएगा तो sine pi by two plus two theta, ठीक है। और sine pi by two plus two theta को हम कॉस टू थीटा लिख सकते हैं। बोलो लिख सकते हैं कि नहीं? साइन नाइनटी प्लस थीटा बराबर कॉस थीटा होता है, तो कॉस टू थीटा इसको लिख दें और ये हमारे पास वन माइनस साइन थीटा चल रहा है, ठीक है। अब यहां से कॉस टू थीटा का मान हम कॉस साइन के पदों में लिख दें, है ना। तो इसको तो हम ज्यों का त्यों लिख देते हैं, वन माइनस साइन थीटा बराबर में कॉस टू थीटा का मान साइन के पदों में होता है one minus two sine square theta होता है, ठीक है।
बहुत अच्छा, इधर ले आओ भाई, एक से एक ये तो कैंसिल हो जाएगा और यहां पर टू साइन स्क्वायर थीटा इधर प्लस में हो जाएगा और माइनस में साइन थीटा और आगे बराबर में जीरो, ठीक है। यहां से दोनों जगह से साइन थीटा कॉमन ले सकते हो, यहां मिलेगा दो साइन थीटा, फिर माइनस में एक और बराबर में जीरो। तो यहां पर देखो एक ये और एक ये, दो गुणन खंड हैं, दोनों गुणन खंडों का गुणनफल बराबर जीरो है, तो या तो ये जीरो अदरवाइज ये, ये जीरो। तो आपको यहां पर लिखना है यदि साइन थीटा बराबर जीरो। बच्चों यहां साइन थीटा का मान कितना है एक्स, इसका मतलब है कि एक्स का मान जीरो। देखो एक तो एक्स का मान हो गया जीरो, ठीक है। इधर इसको देखो, इसको यहां पर देखो टू साइन थीटा माइनस में एक बराबर जीरो, यदि यहां पर इसको जीरो लिख लिया जाए तो फिर साइन थीटा का मान कितना हो जाएगा, तो आपको लिखना एक बटे दो हो जाएगा, है ना। माइनस का है पहले इधर एक और दो से भाग हो जाएगा। अब साइन थीटा का मान कितना है एक्स, तो एक्स का मान कितना हो गया एक बटे दो हो गया। तो बच्चों यहां से बस हमें यही दोनों मान एक्स के पूछे गए, यहां से पूछा गया एक्स का मान बताओ, तो आपको क्या बताना है, एक तो एक्स का मान बताना है जीरो, एक तो एक्स का मान बताना है जीरो, एक एक्स का मान बताना है एक बटे दो। ये हमारे पास इसका आंसर है, ठीक है बच्चों। तो ये प्रश्न एक नंबर का भी पूछा जा सकता है, मतलब अति लघु उत्तरीय प्रश्न में, या फिर विकल्प में भी ये पूछा जा सकता है। भाई यहां पर चार विकल्प देगा, कोई जीरो वन अपॉन टू, एक ये भी विकल्प कोई होगा तो आपको ये वाला सही लिखना है, ठीक है, zero comma one by two विकल्प में भी पूछा जा सकता है या फिर एक नंबर में भी ये पूछा जा सकता है। किसी प्रकार की कोई समस्या हो तो बताओ, ठीक है ना, एकदम ओके। चलिए एक नेक्स्ट क्वेश्चन पर देखते हैं आगे, इसी के आगे, है ना, जल्दी से नोट कर लिया करें बच्चों, सभी प्रश्नों को अच्छे से आप नोट करें, बहुत अच्छे से, है ना। छोटे छोटे सारे प्रश्न हैं, एकदम आसान आसान तरीके से आपको कंप्लीट करना है, जिससे कि ये आपके जो तीन नंबर के प्रश्न यहां से पूछे जाएंगे वो बिल्कुल एकदम कंप्लीट हो जाए और बिल्कुल हो जाएंगे, ये मेरा वादा है। बस केवल वीडियो को लास्ट तक देख लो, जो भी प्रश्न हम करवा रहे हैं उनको सबको आपको अच्छे से कंप्लीट करना है। दूसरा प्रश्न एक और लिख लेते हैं यहां पर, ये हमारे पास है कॉस इनवर्स और आगे है कॉस सात पाई बटे छह, ठीक है, इसका मान बताओ बच्चों। यहां पर इसका मान बताने में बच्चे बहुत गलती कर देते हैं, बहुत गलती। कैसे करते हैं, वो ये कहते हैं भाई कॉस इनवर्स, ये कॉस कैंसिल हो जाएगा, सात पाई बटे छह इसका आंसर लिख देते हैं। इसका आंसर कितने लिखते हैं, इसका मुख्य मान जो है वो कितना लिखते हैं, सात पाई बटे छह। जबकि आपको पता है जो कॉस का मान होता है, कॉस इनवर्स का जो मान होता है वो कहां से किस रेंज में होता है, जीरो से पाई तक होता है, जीरो से पाई तक होता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये सात पाई बटे छह जो लिखा दिखाई रहे वो इस रेंज में नहीं है, जीरो से पाई में नहीं है। सात पाई बटे छह तो पाई से बड़ा है, आगे चला जाएगा, जो कि नहीं जाना है, केवल और इस अंतराल में रहना है, जीरो तक होगा या फिर बढ़ते बढ़ते पाई तक जाएगा, है ना। तो इसी रेंज में आपको यहां पर इसका आंसर देना है। देखिए इसको ऐसे मान लेते हैं, मान लें यहां पर थीटा मान लें, एक्स मान लें, वाई मान लें, कुछ भी मान लें, अगर ना माने तो भी कोई समस्या वाली बात नहीं, तो आगे देखो ऐसे कर सकते हो। कॉस इनवर्स, हमने जैसा कि बताया कि इसको इससे कैंसिल नहीं करना है, क्योंकि कैंसिल करते आंसर आएगा सात पाई बटे छह, जो कि आपका इस रेंज में आंसर नहीं आना चाहिए। ठीक है, किस रेंज में आना चाहिए, जीरो से पाई के रेंज में आना चाहिए। ठीक है, तो कॉस इनवर्स हमारा ज्यों का त्यों है, और यहां पर हम कॉस के बाद जो सात पाई बटे छह लिखा है उसको हम पाई प्लस पाई बटे छह के रूप में लिख सकते हैं। यहां किसी को कोई समस्या हो तो बताओ। देखो छह कम छह पाई में एक पाई जोड़ोगे सात पाई बटे छह हो जाएगा। सात पाई बटे छह को हम पाई प्लस पाई बटे छह लिख दें तो कोई किसी को समस्या नहीं होनी चाहिए, है ना, बिल्कुल ठीक है। आगे बच्चों इसको ऐसा लिख सकते हैं, cos inverse cos pi plus theta बराबर होता है कॉस पाई प्लस थीटा, तीसरे चतुर्थांश में पहुंचेगा, माइनस का होता है कॉस, तो आपको लिखना है माइनस कॉस थीटा, मतलब minus cos pi by six लिखना है। ठीक है बच्चों, इतना क्लियर है, यहां तक तो किसी को समस्या नहीं। अब इसके बाद आगे की बात समझो, ये लिखा हमारे पास कॉस इनवर्स, हमने आपको एक फॉर्मूला बताया, याद करो हमने एक फॉर्मूला बताया आपको, हमने आपको ये बताया कि भाई अगर ऐसा हो कि कॉस इनवर्स माइनस थीटा या फिर माइनस एक्स, अगर ऐसा लिखा हो तो हमें इसका आंसर देना होता है pi minus cos inverse x, ये हमारा आंसर होता है। ठीक है बच्चों, ये हमने आपको बेसिक में एक फॉर्मूला बताया था कि कॉस इनवर्स माइनस एक्स बराबर होता है pi minus cos inverse x होता है। तो बस वही आपको यहां अप्लाई करना है। देखो कॉस इनवर्स और ये माइनस और इसको एक्स मन में आप समझ लो, क्या है ये, इसको मन में एक्स समझ लो। ठीक है, तो हमारा आंसर कितना होना चाहिए, फिर हमारा आंसर होना चाहिए pi minus cos inverse x, और एक्स का मतलब क्या है, एक्स का मतलब है कॉस पाई बटे छह है। बोलो सही है बच्चों। इसमें हम यहां क्या करेंगे, कॉस से कॉस इनवर्स कैंसिल करेंगे तो पाई माइनस पाई बटे छह लिखेंगे, और इसके बाद इसका आंसर देखो कितना, छह एकम छह में से एक घटाओ पांच पाई बटे छह लिखेंगे, जो कि हमारी जीरो से पाई वाली रेंज में ये आ रहा है। बिल्कुल एकदम सही बात है, ये पांच पाई बटे छह इस रेंज को बिलोंग कर रहा है, है ना, जीरो से बड़ा है पाई से छोटा है, इसका मतलब ये जो हमारा इसका मुख्य मान है वो पांच पाई बटे छह बिल्कुल एकदम सही है। ठीक है बच्चों, ये इसका आंसर है। तो इसमें जैसा कि हमने बताया गलती से बिल्कुल आपको बचना है, किसी भी प्रकार को ऐ-, ऐसा नहीं करना है कि कॉस इनवर्स से कॉस कैंसिल करके सात पाई बटे छह आंसर लिख दो, नहीं लिखना है। ठीक है, क्योंकि यहां पर सात पाई बटे छह इस रेंज में नहीं आ रहा है, जीरो से पाई वाली रेंज में नहीं आ रहा है, इसलिए इसका आंसर क्या लिखना है, पांच पाई बटे छह लिखना है। क्लियर है। चलिए इसके बाद देखो और अगले एक प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, इसको रब कर लें।
इसको रब कर लेते हैं, एक और आगे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। देखो तो अब बच्चों यहां पर देखो इसका आंसर कैसे करोगे, tan inverse, tan inverse under root तीन लिखा है ना, अंडर रूट तीन को हम टेन पाई बटे तीन लिख लें, ठीक है। टेन साठ का मान अंडर रूट तीन होता है, बिल्कुल एकदम सही बात है। चलिए आगे बढ़े, माइनस का निशान लगाओ, sec inverse minus, sec inverse minus theta, यहां पर आपने फॉर्मूला ये पढ़ा है ना, ये आपके पास फॉर्मूला हमने बताया कि सेक इनवर्स माइनस एक्स जब लिखा हो तो उसको हम लिख सकते हैं pi minus sec inverse x लिख सकते हैं, इसको ऐसे लिख सकते हैं, लिख सकते कि नहीं। तो बस वही काम यहां करना है, क्या करना है देखो पाई माइनस सेक इनवर्स दो लिख दो, ठीक है कि नहीं, क्लियर है। अब आगे देखो ये टेन से टेन इनवर्स कैंसिल हो जाएगा तो हमें मिल जाएगा पाई बटे तीन माइनस में पाई और ये minus minus plus sec inverse two, ध्यान से समझो टू, टू मतलब यहां पर सेक के पदों में टू कहां पर होता है, सेक साठ का मान होता है, सेक पाई बटे तीन लिख दो, सेक पाई बटे तीन का मान दो होता है, तो दो के जगह पर हम सेक पाई बटे तीन लिख दें और यहां से सेक से सेक ये कैंसिल हो जाएगा, सेक से सेक इनवर्स कैंसिल करके हमें यहां पर पाई बटे में तीन माइनस में पाई और ये प्लस का देखो ये तो कैंसिल हो रहा है तो प्लस का पाई बटे तीन लिखना है, ठीक है। पाई बटे तीन, पाई बटे तीन मतलब दो पाई बटे तीन लिख लें और माइनस में पाई। अब इसके बाद देखो इसका एलसीएम तीन आ जाएगा और दो पाई माइनस में तीन पाई, तो बच्चों यहां से माइनस में पाई बटे तीन, देखो इसका आंसर आएगा, इसका आंसर कितना आएगा, माइनस का पाई बटे तीन, करेक्ट है, ठीक है ना। किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं, बिल्कुल आसान आसान सारे प्रश्न है, जल्दी से नोट करें बच्चों। एक और अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं, है ना। आगे इसके बाद एक और प्रश्न देखो, आगे हमारे पास अगला प्रश्न है, ये है लिखा हुआ है कॉट इनवर्स, क्या है, कॉट इनवर्स माइनस में अंडर रूट तीन, ठीक है, इसका मान बताओ, cot inverse minus under root तीन का मान बताओ, कैसे करना है, ध्यान से समझो। Cot inverse minus under root तीन का मान बताना है तो भाई बिल्कुल बताएंगे, चलिए आगे बराबर के ही आगे बढ़ा देते हैं इसको, है ना, ये हमारा कोई क्वेश्चन नया है बिल्कुल। Cot inverse minus under root तीन का मुख्य मान बताना है, तो आगे आपके पास ये कॉट इनवर्स ये तो ठीक है, माइनस भी ठीक है, लेकिन अंडर रूट तीन जो लिखा है ना, अंडर रूट तीन, यहां पर इसको समझते हैं अंडर रूट तीन को, या फिर एक काम करो बिल्कुल एकदम आसान, पहले तो हमारे पास जो फॉर्मूला है उसका हम यूज कर लेते हैं। फॉर्मूला है कॉट इनवर्स, फॉर्मूला हमारे पास है कॉट इनवर्स माइनस एक्स बराबर होता है पाई माइनस में कॉट इनवर्स एक्स, बोलो होता है कि नहीं, है ना। इस फॉर्मूले का हम यहां पर यूज करेंगे। देखिए कॉट इनवर्स माइनस और इसको एक्स मान लिया तो कॉट इनवर्स माइनस एक्स हो गया। इसको यहां पर हम लिख सकते हैं cot inverse minus under root तीन को हम लिख सकते हैं pi minus cot inverse x से लिख सकते हैं, एक्स का मतलब अंडर रूट तीन।
ठीक है। इसके बाद यहां पर देखो pi minus cot inverse under root तीन, ये कहां पर होता है, ये होता है देखो कॉट, कॉट इनवर्स अपना ज्यों का त्यों, और यहां पर कॉट पाई बटे छह लिख दें। देखो कॉट तीस का मान, कॉट तीस का मान कितना होता है, अंडर रूट तीन होता है, तो कॉट पाई बटे छह बराबर अंडर रूट तीन होता है। यहां पर अंडर रूट तीन की जगह पर कॉट पाई बटे छह लिख लिया, और यहां पर कॉट इनवर्स से कॉट जब कैंसिल कर लोगे तो ये हमें पाई माइनस पाई बटे छह मिलेगा। अब यहां पर इसको हल करोगे तो पांच पाई बटे छह, देखो इसका आंसर आएगा। ठीक है बच्चों, इसका आंसर। सारे प्रश्न छोटे छोटे हैं, बस आपको केवल ध्यान इस बात का रखना है कि जो मान हम इसका मुख्य मान ज्ञात कर रहे हैं वो क्या वास्तव में इस रेंज में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। हमने इसकी रेंज आपको क्या बताई, इसकी रेंज जीरो से पाई है। तो बच्चों ये हमारे पास जो कॉट इनवर्स, कॉट इनवर्स जो होता है उसकी रेंज कहां से कहां तक होती है, जीरो से पाई के बीच में होना चाहिए। तो ये जीरो से बड़ा है, पाई से छोटा है, इसका मतलब जीरो से पाई वाली रेंज में ये आ रहा है, है ना, ये आ रहा है। तो अब ये इसका मुख्य मान है, बिल्कुल एकदम कंफर्म। जो भी मुख्य मान हम निकालेंगे उसकी रेंज हमें पता होनी चाहिए कि इस, इसका रेंज क्या है, है ना। तो इसकी रेंज क्या है, जीरो से पाई है। कॉट इनवर्स, कॉट इनवर्स की जो रेंज है वो जीरो से पाई है, तो पांच पाई बटे छह आ रहा वो इस रेंज में आ रहा है, इसका मतलब आंसर ठीक है। ठीक है, चलिए एक और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। ठीक है बच्चों, रब कर लेते हैं। चलिए आगे आपके पास अब क्वेश्चन आ रहा है एक, ये लिख लेते हैं। देखो साइन, साइन के बाद लिखा है कॉट इनवर्स, कॉट इनवर्स और इसके बाद में कॉस टेन इनवर्स एक, कॉस टेन इनवर्स एक का मान बताओ। ये है हमारा पूरा क्वेश्चन। ठीक है, ये हमारा पूरा क्वेश्चन है, इसका मान हमसे पूछ लिया गया है। देखो कैसे करोगे भाई, कैसे करोगे, हम यहां पर बिल्कुल बारी बारी से आराम आराम से करने की कोशिश करें। पहले हमारा साइन लिखा है ना, ज्यों का त्यों लिख लें, ब्रैकेट को ज्यों का त्यों लगा लें, कॉट इनवर्स लिखा है ज्यों का त्यों लिखें, फिर मंझले कोष्टक में लिखा है कॉस और टेन इनवर्स के बाद की यहां से देखो नंबर लगाते हैं टेन इनवर्स, और ये लिखा है एक, एक को हम टेन पाई बाई फोर लिख सकते हैं। ठीक है, टेन पैंतालीस का मान एक होता है कि नहीं होता है, है ना। तो बच्चों यहां से टेन से टेन इनवर्स कैंसिल हो जाएगा, तो हमें मिल जाएगा कितना, साइन कॉट इनवर्स। यहां देखिए कॉस, इसके बाद यहां टेन से टेन इनवर्स जब कैंसिल करोगे तो पाई बाई फोर मिलेगा। ठीक है, पाई बाई फोर मिलेगा। इसके बाद देखो साइन कॉट इनवर्स, यहां पर कॉस पैंतालीस, पाई बाई फोर मतलब पैंतालीस, कॉस पैंतालीस का मान कितना होता है, कॉस पैंतालीस का मान होता है एक बटे में अंडर रूट दो होता है। ठीक है, कॉस पाई बाई फोर का मान एक बटे अंडर रूट दो होता है, ये भी ठीक है बच्चों, इतनी यहां तक सही है ना।
चलिए और थोड़ा आगे बढ़ें तो बराबर में साइन इनवर्स, साइन इनवर्स नहीं है साइन, और इसके बाद की बात समझो, ये लिखा है कॉट इनवर्स एक बटे अंडर रूट दो, और हमें चाहिए साइन के पदों में इसका मान। कैसे मानोगे? देखो यहां पर हम मान लेते हैं, थोड़ी देर के लिए ये मान लिया जाए, मान लें कि जो कॉट इनवर्स एक बटे अंडर रूट दो है उसको हमने एक्स मान लिया है। क्या मान लें हम? एक्स। तो अब हमारे पास ये कॉट इनवर्स इधर जाएगा तो कॉट एक्स में बदल जाएगा, कॉट एक्स बराबर हो जाएगा एक बटे अंडर रूट दो, ठीक है। अब कॉट एक्स बराबर अगर एक बटे अंडर रूट दो है तो बताओ साइन एक्स, इसको हमने पूरे को एक्स माना है तो हमें जरूरत है साइन एक्स की। साइन एक्स का मान कितना होगा भाई? कॉट एक्स का मान हमें पता है, इसकी मदद से हम साइन एक्स का मान ज्ञात कर सकते हैं। देखो इस प्रकार से ये हमारा हो गया एक्स कोण हो गया, ठीक है। लंब बटे यहां पर कॉट है ना, तो कॉट को आधार बटे लंब लिखना है। आधार हमारा ये है, लंब हमारा ये है, ठीक है। इसको निकालोगे तो दो का पूरा दो और एक तीन, यहां पर अंडर रूट तीन लिख देते हैं, ठीक है। ये हमारा अंडर रूट तीन हो जाएगा। तो अब बताओ यहां पर हमें साइन एक्स के मान की जरूरत है, साइन एक्स बराबर हो जाएगा अंडर रूट दो बटे में अंडर रूट तीन। तो अब हम यहां पर देखो साइन और इसको हमने टोटल को मान लिया था एक्स, तो साइन एक्स का मान हमें कितना मिल गया? देखो साइन एक्स का मान मिल गया अंडर रूट दो बटे में अंडर रूट तीन, या फिर इनको दोनों पर एक साथ अंडर रूट लगा के हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। ये इसका आंसर है बच्चों, क्लियर है। पहले देखो यहां से नंबर लगाया हमने एक से, टेन इनवर्स एक, एक की जगह पर हमने पाई बाई फोर लिख लिया। टेन पाई बाई फोर का मान एक होता है, टेन से टेन इनवर्स कैंसिल करके हम कॉस पाई बाई फोर लिखेंगे, है ना। और कॉस पाई बाई फोर का मान एक बटे अंडर रूट दो होता है। अब हमें कॉट इनवर्स एक बटे अंडर रूट दो का मान ज्ञात करके यहां पर साइन के पदों में ज्ञात कर लेते। तो हमने इस पूरे को मान लिया है कितना, कॉट इनवर्स एक बटे अंडर रूट दो को हमने एक्स मान लिया है। तो हमें जरूरत काहे की है, देखो साइन आगे इसको एक्स माना तो साइन एक्स के मान की जरूरत है। और जबकि हमें ये देखो कॉट इनवर्स एक बटे अंडर रूट दो को हमने एक्स मान लिया तो इससे कॉट एक्स का मान एक बटे अंडर रूट दो हो गया, पता है ना। तो जब कॉट एक्स का मान एक बटे अंडर रूट दो पता हो गया तो हमें इसकी मदद से साइन एक्स का मान कैसे ज्ञात करना है, बिल्कुल बेसिक सी बात है। क्लास एट्थ में, नाइन्थ में, टेंथ में बहुत अच्छे से पढ़ाया आपने। कॉट थीटा का मान अगर पता हो तो उसकी मदद से हम साइन थीटा का मान पता कर सकते हैं। कॉट बराबर होता है आधार बटे लंब, क्या होता है, आधार बटे लंब होता है। और ये कर्ण हमने पाइथागोरस प्रमेय से कर्ण का मान निकाला तो कितना निकलेगा, इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, तो पूरा दो प्लस एक मतलब तीन, तीन का वर्गमूल हुए तो अंडर रूट तीन हो जाएगा। तो इस तरीके से ये कर्ण वाली भुजा अंडर रूट तीन निकल के आई है। साइन एक्स बराबर होता है, देखो ये साइन बराबर लंब बटे कर्ण होता है, लंब हमारा अंडर रूट दो है, कर्ण हमारा अंडर रूट तीन है।
ठीक है, तो ये देखो साइन चल रहा था, इसको हमने मान लिया था x, तो साइन x के मान की हमें जरूरत पड़ गई और साइन x का मान कितना मिल गया, मिल गया है दो अंडर रूट दो बटे अंडर रूट तीन, जो कि हमारा इस प्रश्न का आंसर है। करेक्ट है, ठीक है ना। चलिए बहुत अच्छा, एक और आगे देखो प्रश्न देखते हैं। सारे प्रश्न बच्चों ध्यान से नोट करते जाओ, बड़े आराम आराम से हो सकते हैं, किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं, सिंपल प्रश्न है। अगर किसी प्रश्न का कोई अगर आपको आंसर, अ, समझने में या किसी प्रकार की कोई समस्या लग रही है तो comment section में कमेंट करके आप जरूर पूछो, ठीक है। आगे देखिए, आगे आपके पास एक और सवाल है, यहां पर यह लिखा हुआ है टेन इनवर्स अंडर रूट तीन, टेन इनवर्स अंडर रूट तीन और माइनस में है इधर में कॉट इनवर्स माइनस में अंडर रूट तीन, इसका हमसे मान पूछा गया है। देखो ध्यान दें, इसका मान पूछा गया है, कैसे करोगे? टेन इनवर्स अंडर रूट तीन minus cot inverse minus under root तीन का मान बताओ, है ना सिंपल काम, बिल्कुल सिंपल। देखो कैसे करना, करना है आपको। यहां पर ये टेन इनवर्स जो लिखा है लिखा रहने, अंडर रूट तीन को हम टेन पाई बाई थ्री लिख सकते हैं। टेन साठ का मान अंडर रूट तीन होता है, तो इसको हमने टेन पाई बाई थ्री लिख लिया, ठीक है। माइनस आगे आपके पास है देखो कॉट इनवर्स, और यहां पर जैसा कि अभी हमने आपको फॉर्मूला बताया कि भाई अगर यहां पर ऐसा हो कि भाई कॉट इनवर्स माइनस एक्स लिखा हो तो इसको हम pi minus cot inverse x लिख सकते हैं, ठीक है कि नहीं। तो अब बता दो भाई हमें क्या करना है। देखो माइनस अपना ज्यों का त्यों, कॉट इनवर्स यहां पर कॉट इनवर्स माइनस एक्स बराबर हम लिख सकते हैं कितना, pi minus cot inverse under root तीन लिख सकते हैं अकॉर्डिंग टू दिस, ठीक है। आगे देखिए ये हमारे पास कॉट, सॉरी टेन इनवर्स से टेन कैंसिल हो रहा है तो पाई बाई थ्री तो ये बचेगा, माइनस में पाई और ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। अब आप यहां देखो कॉट इनवर्स अंडर रूट तीन लिखा है, तो कॉट इनवर्स अंडर रूट तीन को क्या लिख सकते हो, देखो कॉट हमारा ये ठीक है, कॉट इनवर्स ठीक है, अंडर रूट तीन को हम लिख सकते हैं कॉट पाई बाई सिक्स लिख सकते हैं, ठीक है। कॉट वैसे टेन तीस का मान कितना होता है, टेन तीस का एक बटे अंडर रूट तीन, इसका उल्टा करोगे कॉट तीस हो जाएगा, कॉट तीस का मान कितना हो जाएगा, कॉट तीस का मान हो जाएगा अंडर रूट तीन, तो अंडर रूट तीन को हमने लिख लिया कॉट तीस, है ना। तो ये कॉट से इनवर्स ये इसका कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास pi by three minus pi plus pi by six ये देखो बचेगा, ठीक है। ये कॉट इनवर्स कॉट कैंसिल करके पाई बाई सिक्स लिखना है। आंसर में आप देखो छह एलसीएम आ जाएगा, तो ये लिखना है दो पाई माइनस में छह पाई लिखना है, प्लस में एक पाई लिखना है, तो इस तरीके से ऊपर प्लस का तीन पाई छह पाई माइनस का है तो माइनस में तीन पाई बटे में छह और तीन दूनी छह, तो इस तरीके से माइनस पाई बाई टू इसका आंसर देखो आएगा।
करेक्ट है, ठीक है ना। चलिए ये हमारे पास एक और प्रश्न हो गया, इसको भी नोट करिएगा। ये रहा देखो अगला प्रश्न, इसमें कहता है कॉस इनवर्स माइनस एक बटे दो का मुख्य मान क्या है ज्ञात करके बताओ। बिल्कुल आसान सा काम, देखो क्या करना है यहाँ पर, ये इस प्रश्न के लिए भी बिल्कुल वैसे ही, या तो मान के भी किया जा सकता है, जैसे मान लें इसको y बराबर या फिर x बराबर, है ना, फिर इसका मुख्य मान कैसे, देखो मान लेते हैं, चलो यहां पर मान लिया कि ये x बराबर या y बराबर मान लें, y बराबर कॉस इनवर्स माइनस एक बटे दो, इसको ऐसे लिखा जा सकता है, या फिर देखो जैसे चल रहा था वैसे ही चलने दो। देखो ध्यान दें, इसको हम क्या करते हैं, जब कॉस माइनस एक्स लिखा होता है तो इसको हम लिखते हैं pi minus cos inverse x लिखते हैं। कॉस इनवर्स माइनस एक्स बराबर क्या होता है, pi minus cos inverse x होता है। तो कॉस इनवर्स ये माइनस लिखा है, इसमें क्या करना है, पाई माइनस में कॉस इनवर्स एक बटे दो लिखना है, ठीक है। इसके बाद देखो पाई माइनस कॉस इनवर्स ये भी ज्यों का त्यों, कॉस एक बटे, यहां पर एक बटे दो जो लिखा है ना, वहां एक बटे दो के जगह पर हम कॉस पाई बटे तीन लिख सकते हैं। कॉस साठ का मान एक बटे दो होता है, कॉस साठ का मान कितना होता है, एक बटे दो होता है। अब देखिए कॉस एक बटे दो के जगह हमने कॉस पाई बटे तीन लिख लिया, तो यहां से कॉस से कॉस इनवर्स ये कैंसिल हो जाएगा, तो pi minus pi by three मिलेगा, और इसको हल करके हम यहां पर टू पाई बाई थ्री लिखेंगे, ठीक है बच्चों। ये इसका देखो मुख्य मान है। चाहो तो इसको बाई बराबर लिख ही लिया करो, ना मान लिखना चाहो तो कोई समस्या वाली बात नहीं, इसको हम कॉस इनवर्स माइनस एक बटे दो बराबर है ना ऐसे करते ऐसे लिख लो, कोई समस्या वाली बात नहीं, ठीक है। सारे बच्चों प्रश्न एक जैसे ही हैं, बस केवल और केवल आपको कुछ बातें ये याद रखनी है। देखो जैसे जैसे हमने आपको बताया कि ये कॉस इनवर्स अगर माइनस एक्स लिखा है तो इसको भी pi minus cos inverse x लिखना है। साइन इनवर्स अगर लिखा है, साइन इनवर्स माइनस एक्स लिखा है तो इसको हम बिल्कुल ज्यों का त्यों माइनस साइन इनवर्स एक्स लिखते हैं, माइनस पहले लिख लेते हैं, ठीक है। और यहां पर अगर कोण में माइनस होता है माइनस, तो इस माइनस के बदले में क्या करते हैं, pi minus cos inverse x लिखते हैं। यहां पर देखो टेन के लिए भी वही है, टेन इनवर्स माइनस एक्स लिखा हो तो माइनस में टेन इनवर्स एक्स लिख लेते हैं, जबकि कॉट इनवर्स लिखा हो, कॉट इनवर्स माइनस एक्स, तो हम लिखते हैं pi minus cot inverse x लिखते हैं, ठीक है। और इसी प्रकार से अगर सेक इनवर्स माइनस एक्स लिखा हो तो उसमें भी हम pi minus sec inverse x लिखते हैं, जबकि कॉसेक इनवर्स माइनस एक्स जब लिखा जाता है तो उसके लिए हम सीधा सीधा माइनस कॉसेक इनवर्स एक्स लिखते हैं, ठीक है। तो बस इनको तीन को देखो, ये तीन एक टाइप के हैं, ये वाला और ये वाला और ये, है ना, इसमें पाई माइनस लिखा जाता है, इसको याद रखिएगा, कॉस में और कॉट में और सेक में, इसमें पाई माइनस कॉस, है ना, pi minus cos inverse x, यहां पर ये आपका pi minus cot inverse x और यहां पर pi minus sec inverse x लिख लेते हैं, ठीक है। बाकी सब में अगर माइनस लिखा है तो माइनस पहले, यहां भी देखो माइनस लिखा है माइनस पहले, यहां भी माइनस लिखा है तो माइनस को पहले लिख लेते हैं, ठीक है।
चलिए एक और देखो प्रश्न लिखते हैं अगला, एक और आगे का प्रश्न देखो। देखिए अब हमारे पास एक और अगला प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। देखो ये हमारे पास लिखा है टेन इनवर्स माइनस एक, चलो टेन इनवर्स एक है, टेन इनवर्स माइनस एक नहीं, टेन इनवर्स एक plus cos inverse, cos inverse minus में एक बटे दो, कॉस इनवर्स माइनस एक बटे दो, और इसके बाद में प्लस में साइन इनवर्स ये लिखा है माइनस में एक बटे दो। तो अब यहां पर इसका मान हमसे पूछ लिया गया है, मान इसका बता दो कितना होगा, ठीक है। टेन इनवर्स एक प्लस कॉस इनवर्स माइनस का है, ये देखो ध्यान दें, ये कॉस में माइनस लिखा है तो वही अभी बताया पाई माइनस लिखना है, जबकि साइन के लिए नहीं लिखते हैं, साइन के लिए माइनस सबसे पहले कर लेते हैं। इतनी सी बात याद रखनी है। देखो इसको ऐसे करते हैं, तीन पदों में प्रश्न को तोड़ दें। हम यहां पर ये मान लें कि ये जो आपका टेन इनवर्स एक्स वन लिखा है, टेन इनवर्स वन उसको एक्स मान लेते हैं, एक्स बराबर टेन इनवर्स वन, ठीक है। हल कैसे करेंगे, आपको पता है कि टेन इनवर्स कभी भी टेन वाली, टेन वाली रेंज आपको याद रखनी है। टेन वाली रेंज क्या है बच्चों, टेन वाली जो रेंज है वो हमारी होती है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू होती है। टेन वाली जो रेंज है वो क्या है, टेन का जो मुख्य मान का जो परिसर होता है वो क्या है, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू होता है, ठीक है। तो बस वैसी इसी में आना चाहिए भाई, वन लिखा है, वन को हम क्या लिख सकते हैं, टेन पाई बाई फोर लिख सकते हैं। वन मतलब क्या होता है, वन का मतलब टेन पाई बाई फोर लिख सकते हैं, और टेन से टेन इनवर्स कैंसिल करके हम इसको पाई बाई फोर लिखेंगे, जो कि आ रहा है बिल्कुल माइनस पाई बटे दो से पाई बटे दो रेंज में आ रहा है, ठीक है। तो ये देखो पहले वाले, पहले वाले पद का ये आंसर है आपके पास। एक्स, एक्स किसको माना था, टेन इनवर्स वन को, टेन इनवर्स वन बराबर हमारा हो गया पाई बाई फोर, ठीक है। पहले पद का आंसर हमने निकाल लिया। अब यहां पर इस, इसको दूसरे वाले पद को हम यहां बाई मान लेते हैं, माना बाई बराबर यहां लिख दें कॉस इनवर्स माइनस एक बटे दो, है ना, ये हमने लिख लिया। अब वही काम अभी जैसा कि बताया कि कॉस इनवर्स में अगर ये माइनस लिखा है तो अब इसके बदले में क्या लिखते हैं, पाई माइनस कॉस इनवर्स एक बटे दो लिखते हैं, है ना। आगे और देखो पाई माइनस कॉस इनवर्स एक बटे दो का मतलब तो आपको पता है कॉस पाई बाई थ्री होता है, कॉस साठ का मान एक बटे दो होता है, ठीक है। पाई कॉस इनवर्स से कॉस कैंसिल करके हम पाई यहां लिखेंगे, माइनस पाई बाई थ्री यहां लिखेंगे, तो इसका आंसर आएगा टू पाई बाई थ्री। कितना आएगा, two pi by three. By का मतलब क्या है, बाई का मतलब है कॉस इनवर्स माइनस एक बटे दो, तो कॉस इनवर्स माइनस एक बटे दो का मान हमने यहां पर निकाला है टू पाई बाई थ्री।
ठीक है, देखो यहां पर जैसा कि अभी बताया हमने कि कॉस का जो रेंज होता है वो क्या होता है, कॉस का रेंज होता है जीरो टू पाई। क्या होता है, जीरो टू पाई होता है, जो कि इसमें आ रहा है। देखो टू पाई बाई थ्री इस रेंज में आ रहा है कि नहीं, आना चाहिए। अगर इस रेंज में नहीं आ रहा है तो समझो कुछ गड़बड़ हम कर रहे हैं, है ना, इस रेंज में आना चाहिए जैसा कि प्रश्न कहता है। तो यहां पर आ जाओ, तीसरे वाले को हम यहां पर मान लेते हैं जेड मान लेते हैं, जेड बराबर यहां लिख देते हैं साइन इनवर्स माइनस एक बटे दो। ठीक है, अब देखिए बराबर का निशान लगाओ और यहां पर साइन इनवर्स, जब भी हमने बताया कि साइन में अगर माइनस है तो ये माइनस हमारा सबसे पहले आ जाता है, बाकी यहां पर कुछ नहीं करना है। माइनस ज्यों का त्यों पहले साइन इनवर्स एक बटे दो लिख दो। अब इसके बाद माइनस साइन इनवर्स एक बटे दो को हम साइन पाई बाई सिक्स लिख लें। <coughs> ठीक है, माइनस हमारा ज्यों का त्यों साइन इनवर्स से साइन कैंसिल करके हम इसका आंसर लिखेंगे पाई बाई सिक्स। ठीक है, अब देखो बात हमारी कंफर्म, तीनों बात, तीनों पदों के मान हमने अलग-अलग ज्ञात कर लिए। मतलब तीसरे वाले पद का आंसर हमने लिख लिया है साइन इनवर्स माइनस एक बटे दो लिखा है, इसका आंसर माइनस पाई बाई सिक्स है। अब देखिए पूरा का पूरा आंसर हमें निकालना है काय का, tan inverse one plus cos inverse minus one by two plus sine inverse minus one by two, इसका हमें टोटल का आंसर ज्ञात करना है। तो इसका हमने देखो पाई बाई फोर निकाला है, है ना, पहले वाले का टेन इनवर्स वन का आंसर कितना निकाला है, पाई बाई फोर निकाला है, प्लस यहां पर कॉस इनवर्स माइनस एक बटे दो का आंसर कितना निकाला है, कॉस इनवर्स माइनस एक बटे दो का आंसर हमने टू पाई बाई थ्री निकाला है, तो यहां लिख देते हैं टू पाई बाई थ्री। और साइन इनवर्स माइनस एक बटे दो का आंसर हमने माइनस में निकाला है पाई बाई सिक्स। अब बच्चों यहां पर चार तिया बारह एलसीएम आ जाएगा, कितना बारह, तो चार का यहां पर भाग दोगे तीन बार तो तीन पाई तो यहां लिखना है, ठीक है, तीन चौको चार, चार दूनी आठ पाई यहां लिखना है, माइनस में दो पाई यहां लिखना है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आठ तीन ग्यारह में से दो घटाओ, ग्यारह में से दो घटाओ, नौ पाई बटे में बारह लिखना है, तीन त्रिका नौ, तीन चौको बारह, तो आंसर में तीन पाई बटे चार लिखना है, ठीक है, तीन पाई बटे चार देखो इसका आंसर है, करेक्ट है, तीन पाई बटे चार इसका आंसर है, सही है। किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं, बड़े आसान आसान से करने की कोशिश करो, घबराहट नहीं, भागना नहीं है, दौड़ना नहीं है, बड़े आराम से तसल्ली से, ठीक है। छोटे प्रश्न है, ये थोड़ा सा बड़ा है तो भाई ये दो नंबर का हो जाएगा, है ना, ये दो नंबर का प्रश्न अच्छा प्रश्न है, बहुत बार पूछा गया है। चलिए और आगे बढ़ते हैं, इसको रब कर लें। एक इसी के साथ साथ छोटा प्रश्न जुड़ा हुआ, बिल्कुल एकदम आसान, कहता है कोसेक इनवर्स माइनस में अंडर रूट दो का मान बताओ। क्या कहता है, cosec inverse minus under root दो का मान बताओ। देखिए ये हमारे पास एक प्रश्न है, cosec inverse minus under root दो, इसका मुख्य मान क्या है बताना है, ठीक है।
इसका मुख्य मान क्या है ये बताना है आपको। देखिए इसको मान ले, फिर चलो मान लेते हैं, माना y बराबर हमारा है कॉसेक इनवर्स माइनस में अंडर रूट दो। जैसा कि अभी हमने बताया कि कॉस, ये अगर कॉसेक लिखा है और कॉसेक में ये माइनस है तो ये तो माइनस सीधे ही पीछे ही आ जाता है, माइनस में लिखना है कॉसेक इनवर्स अंडर रूट दो, माइनस ज्यों का त्यों है ना, इसमें तो कुछ करना नहीं है। किसमें किसमें नहीं करना है, साइन में, कॉसेक में और टेन में। ये माइनस अगर यहां पर है तो हम पहले लिख लेते हैं, बाकी सब में पाई में ऐसे घटाना है, बस इतनी बात याद रखनी है। तो ये हमारे पास हो जाएगा माइनस कोसेक इनवर्स। अब बताओ यहां पर ये अंडर रूट दो लिखा है, यहां पर हम क्या लिख सकते हैं, कोसेक पाई बाई फोर लिख सकते हैं। कितना लिख सकते हैं, cosec pi by four. Cosec pi by four का मान अंडर रूट दो होता है, ठीक है। साइन पाई बाई फोर का उल्टा, साइन पाई बाई फोर का मान एक बटे अंडर रूट दो होता है, तो एक बटे अंडर रूट दो का व्युत्क्रम करोगे तो अंडर रूट दो मिल जाएगा, है ना। तो अंडर रूट दो के जगह पर आपको कोसेक पाई बाई फोर लिखना है, ये हमारा इससे कैंसिल हो जाएगा तो आंसर में माइनस पाई बाई फोर बचेगा, जो कि हमारा आंसर है, ठीक है। छोटे छोटे सारे प्रश्न। चलिए एक और यहां पर प्रश्न देख लेते हैं, इसको रब कर लें। अब इसको रब करने के बाद एक और प्रश्न देखो, ये हमारे पास एक प्रश्न है, देखिए लिखा है यदि साइन इनवर्स एक बटे दो, साइन इनवर्स एक बटे दो बराबर में लिखा है टेन इनवर्स एक्स, तो हमसे कहा है एक्स का मान बताओ। ये हमारा प्रश्न है बच्चों, है ना। इस कहता है साइन इनवर्स एक बटे दो, साइन इनवर्स एक बटे दो बराबर टेन इनवर्स एक्स है, तो एक्स का मान कितना है। देखो कैसे करोगे, इसको पहले हल कर लो भाई। यहां पर हमने ये मान लिया कि ये हमारे पास जो साइन इनवर्स एक बटे दो है, इसका हमें हल करना है। चलो माना खत्म करें, इसको ही हल कर देते हैं पहले। तो हम भाई बहुत आसान से कह सकते हैं साइन इनवर्स और ये एक बटे दो लिखा है, इसको हम साइन पाई बाई सिक्स लिख दें। साइन पाई बाई सिक्स मतलब साइन तीस का मान एक बटे दो होता है, ये तो कैंसिल हो रहा है तो पाई बाई सिक्स लिख लें, ठीक है। अब आप ध्यान से समझो, इसकी वैल्यू हमने निकाली है पाई बाई सिक्स बराबर का निशान लगाओ और इसके बाद में टेन इनवर्स एक्स ये लिखा है, ये हमने ज्यों का त्यों लिख लिया, ठीक है। क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, ध्यान से समझना, टेन इनवर्स इधर ले आओ तो एक्स बराबर में टेन पाई बाई सिक्स ऐसा लिख सकते हैं कि नहीं, लिख सकते हैं। देखो टेन इनवर्स लिखा है तो भाई ये एक्स ज्यों का त्यों छोड़ो, टेन इनवर्स इधर ले आओगे टेन पाई बाई सिक्स में आ जाएगा ये। तो टेन पाई बाई सिक्स का मान तो मेरे ख्याल से आपको आता भी है, Tan six pi by six का मतलब टेन तीस, टेन तीस का मान होता है एक बटे रूट तीन, जो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा। ठीक है, यही एक्स का मान हमसे पूछा गया है, करेक्ट है। तो ये हो गया भाई, चलिए इसको भी नोट करें। इसके बाद देखो अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो ये बिल्कुल आसान प्रश्न रहा, लिखता है टेन वर्स तीन बटे चार का मान ए है तो साइन ए का मान बताओ। क्या करना है, आसान काम, देखो क्या करना है, यहां पर टेन इनवर्स तीन बटे चार का मान हमें ए दिया गया है, तो इसकी मदद से हम टेन ए बराबर लिख सकते हैं तीन बटे चार। इतनी बात ठीक है। अब अगर टेन ए का मान तीन बटे चार है तो फिर साइन ए का मान कितना होगा? ये तो अब छोटी सी बात हो गई, बिल्कुल टेंथ में भी ये बात पढ़ाई गई थी और इससे भी पहले हम कह सकते हैं नाइन्थ में भी इसको थोड़ा सा पढ़ाया गया था। अगर बात करें इस कोण की तो इस कोण को ए कह दें, यहां पर बी और यहां पर सी, ठीक है। टेन बराबर होता है लंब और बटे में आधार। अगर पाइथागोरस प्रमेय से इस कर्ण का मान निकाला जाए तो कितना निकलेगा, पांच निकलेगा। तीन का स्क्वायर नौ, चार का स्क्वायर सोलह, नौ और सोलह पच्चीस, वर्गमूल लोगे पांच, ठीक है। तो अब यहां पर देखो साइन ए का मान हमसे पूछा गया है, साइन ए बराबर क्या हो जाएगा, साइन बराबर हो जाएगा, देखो बी सी भुजा ये लंब वाली भुजा है बटे कर्ण ये ये भुजा है, तो तीन बटे पांच लिखना है। इसको क्या लिखना है, साइन ए बराबर तीन बटे पांच, ये आंसर हो सकता है। इसको थोड़ा सा अगर स्टैंडर्ड फॉर्म से करना चाहो तो ऐसे कर सकते हो भाई, टेन ए का मान हमें पता है तो इसकी मदद से, टेन ए की मदद से हम यहां पर चाहें तो सेक ए का मान ज्ञात कर सकते हैं, और सेक की मदद से फिर हम पहुंचेंगे कॉस पर, और कॉस की मदद से पहुंचेंगे साइन पर। थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, प्रोसेस बड़ी हो जाएगी। तो ये प्रोसेस सिंपल सी प्रोसेस है। टेन ए की मदद से हम यहां पर देखो टेन बराबर होता है लंब बटे में आधार, ये लंब भुजा है, ये आधार भुजा है, कर्ण भुजा हम पाइथागोरस प्रमेय से ज्ञात कर सकते हैं। और फिर साइन ए बराबर होता है लंब बटे कर्ण, तो लंब बटे कर्ण मतलब तीन बटे पांच लिख देना है, बस सीधा सीधा आंसर, ठीक है। तो इस तरीके से इसको कर सकते हैं। चलिए छोटे ही सारे प्रश्न हैं बच्चों, बिल्कुल एकदम आसान आसान से। एक और यहां पर प्रश्न लिख लेते हैं, कॉट इनवर्स और ये माइनस में एक बटे अंडर रूट तीन, इसका मान बताओ, है ना, ये भी सिंपल सा ही है। देखो क्या करते हैं, कॉट इनवर्स माइनस एक बटे अंडर रूट तीन लिखा है तो इसको हम यहां ऐसे लिख सकते हैं, इसको हम यहां पर लिख सकते हैं जैसा कि अभी बताया कि कॉट इनवर्स कॉट के लिए, कॉस के लिए, कॉट के लिए, है ना, और सेक के लिए। इसमें अगर माइनस आता है तो इसको लिखते हैं पाई माइनस कॉट इनवर्स लिखते हैं, पाई माइनस कॉट इनवर्स, और ये आपका एक बटे अंडर रूट तीन, ठीक है। इसके बाद देखो पाई माइनस कॉट इनवर्स, यहां पर एक बटे अंडर रूट तीन है तो बताओ कॉट का मान एक बटे अंडर रूट तीन कहां पर होता है, है ना, ये होता है पाई बाई, ये होता है पाई बाई सिक्स क्या होता है, पाई बाई सिक्स, मतलब कॉट तीस का मान, कॉट तीस का नहीं बल्कि कॉट तीस का नहीं, ये साठ का लिखो, है ना, पाई बाई थ्री लिखो। कॉट साठ का मान जो होता है टेन साठ का उल्टा होता है, टेन साठ का होता है अंडर रूट तीन और इसका उल्टा एक बटे अंडर रूट तीन, ठीक है। तो यहाँ पर एक बटे अंडर रूट तीन का मतलब कॉट साठ लिखना है, कॉट से कॉट कैंसिल करोगे तो आंसर आएगा देखो कितना, pi minus pi by three, और ये आपके पास हो जाएगा टू पाई बाई थ्री, ठीक है। तो जो टू पाई बाई थ्री हमने निकाला है, इसके लिए आपको ये याद रखना है कि ये मान वास्तव में क्या इस रेंज में आ रहा है, कॉट इनवर्स वाली जो रेंज है वो क्या है, जीरो से पाई है, तो ये इसकी रेंज में देखो आ रहा है, ठीक है, जीरो से बड़ा है, पाई से छोटा है, टू पाई बाई थ्री इस रेंज में आ रहा है। तो जब इस रेंज में आए तो समझो सही है, अगर इस रेंज में नहीं आ रहा तो गलत है, ठीक है। चलिए इसको नोट करो और एक और छोटा सा प्रश्न लेते हैं आगे, ठीक है। चलिए इसके बाद एक और आगे का प्रश्न है, देखो इसको भी रब कर लेते हैं। ये हमारे पास है sine inverse sine three, three pi by five का मान बताओ। देखो हमारे पास अगला प्रश्न एक है, sine inverse sine three pi by three pi by five, इसका मान हमसे पूछ लिया गया है। देखो बच्चों ध्यान से समझने वाली बात तो ये है कि जब साइन इनवर्स की बात कही जाएगी, साइन इनवर्स फलन जो साइन इनवर्स फलन होता है उसका जो रेंज होता है उसको आपको पता ही है, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू तक इसका रेंज होता है। जो इसका मुख्य मान निकलेगा वो इस रेंज में ही निकलेगा। कैसे करना है देखो ध्यान दें, इसको हम वैसे बच्चे जो गलती करते हैं वो यही बात है कि साइन से साइन इनवर्स कैंसिल करते हैं, आंसर लिखते हैं थ्री पाई बाई फाइव। अगर थ्री पाई बाई फाइव लिख दें, थ्री पाई बाई फाइव लिख दें तो बच्चों ये माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू वाली रेंज में नहीं आ रहा है, ये नहीं आ रहा है। क्यों? क्योंकि ये थ्री पाई बाई फाइव जो है वो पाई बाई टू से अधिक है, आगे जा रहा है, ठीक है, तो बड़ा है, इसलिए यहां पर हम कह सकते हैं कि ये जो है इस रेंज में नहीं आ रहा है। इसका मतलब इसका जो मुख्य मान है वो तीन पाई, पाई बटे में पांच नहीं है, तीन पाई बटे पांच नहीं है। तो क्या करना है, देखो इसको ऐसे लिखो, हमारे पास लिखा है ये साइन इनवर्स और यहां पर साइन, और इसको यदि ऐसा बदल के लिख दें, कैसे देखो, पाई में से तीन पाई बटे पांच घटा दें। ध्यान से समझना बच्चों, ये हमने जो किया है ना थोड़ा सा ध्यान वाली बात है। यहां पर एक फॉर्मूला जो हमने sine pi minus theta, sine pi minus theta बराबर साइन थीटा ही तो होता है। तो साइन थीटा, इसको थीटा मानो थोड़ी देर के लिए, साइन थीटा को हमने साइन पाई माइनस थीटा लिख दिया, कोई गुना वाली बात तो नहीं है, एकदम ठीक है। साइन पाई माइनस थीटा बराबर साइन थीटा होता है, तो साइन थीटा की जगह पर साइन पाई माइनस थीटा लिख लिया। थीटा मतलब तीन पाई, तीन पाई बटे पांच है ना। तो यहां पर हमने इसको इस प्रकार से बदल दिया कि साइन थीटा को साइन पाई माइनस थीटा में लिख लिया, साइन पाई माइनस थीटा बराबर साइन थीटा होता है।
आगे साइन इनवर्स, इसके बाद साइन, यहां पर देखो साइन, साइन और यहां पर पांच एकम पांच पाई में से तीन पाई घटाओगे तो दो पाई बटे पांच लिख सकते हो, ठीक है कि नहीं। अब बच्चों यहां से अगर साइन से साइन इनवर्स हम कैंसिल कर लें तो ये दो पाई बटे पांच हमें मान मिलेगा। इसका मुख्य मान कितना मिलेगा, दो पाई बटे पांच, जो कि इस रेंज में आ रहा है, माइनस पाई बटे दो से पाई बटे दो वाली रेंज में आ रहा है। इसका मतलब ये इसका जो मुख्य मान का आंसर है बिल्कुल ठीक है, ठीक है। <clears throat> ये होना चाहिए दो पाई बटे पांच, करेक्ट है। चलिए बहुत अच्छी बात है। एक और तो छोटा सा प्रश्न और लेते हैं। हमारे पास एक और प्रश्न यहां पर है, सेक इनवर्स दो बटे में अंडर रूट तीन, सेक इनवर्स दो बटे अंडर रूट तीन, इसका मुख्य मान बताओ, का मुख्य मान बताओ, ठीक है। ये हमारा प्रश्न है, इसका मुख्य मान कितना होगा बताओ भाई, कितना होगा। तो बच्चों यहां पर आप बड़े आराम से कह सकते हो कि जो लिखा है सेक इनवर्स दो बटे अंडर रूट तीन, सेक इनवर्स दो बटे अंडर रूट तीन, सेक का का व्युत्क्रम होता है, पता है ना, कॉस का व्युत्क्रम होता है। तो कॉस तीस की वैल्यू बताओ, कॉस तीस की वैल्यू कितनी होती है? कॉस तीस मतलब पाई बटे छह, कॉस पाई बटे छह का मान कितना होता है? कॉस पाई बटे छह का मतलब होता है अंडर रूट तीन बटे दो, और सेक पाई बटे छह का मतलब कितना हो जाएगा? सेक पाई बटे छह का मतलब हो जाएगा दो बटे अंडर रूट तीन, है ना। तो बच्चों हम यहां पर इसको लिख सकते हैं सेक इनवर्स दो बटे अंडर रूट तीन लिखा है, इसको हम ऐसा लिख दें सेक इनवर्स दो बटे अंडर रूट तीन का मतलब हम यहां लिख सकते हैं सेक पाई बटे छह लिख सकते हैं। कितना लिख सकते हैं? सेक पाई बटे छह, ठीक है, क्लियर है इतनी बात। हमने दो बटे अंडर रूट तीन को सेक पाई बटे छह लिख लिया, कोई गुना वाली बात नहीं, हमें पता ही है सेक पाई बटे छह का मान दो बटे अंडर रूट तीन होता है, बिल्कुल ठीक है। आगे देखो सेक से सेक इनवर्स अगर आप कैंसिल करोगे तो आंसर आएगा पाई बटे छह, जो कि देखो सेक इनवर्स, सेक इनवर्स का जो रेंज होता है वो क्या होता है आपको पता है, इसका जो रेंज होता है वो होता है देखो कितना, जीरो से पाई होता है। इसमें क्या इंक्लूड नहीं होना चाहिए, पाई बाई टू इंक्लूड नहीं होता है। पाई बाई टू के अतिरिक्त जीरो से पाई के अंतर्गत, है ना, जीरो सहित पाई सहित, जीरो भी हो, हो सकता है, पाई भी हो सकता है, और इसके अंदर के जो भी, इसके बीच की जो भी राशियां हैं वो सब कुछ इसका आंसर हो सकती हैं, लेकिन केवल पाई बटे दो को छोड़ करके, ठीक है। तो ये आंसर हमें देना है पाई बटे में छह देना है इसका आंसर, ठीक है। इसका मुख्य मान कितना है, पाई बटे छह।
जो कि इस रेंज में आ रहा है। ठीक है, चलिए बहुत अच्छी बात है। कुछ और देखो आगे प्रश्न पढ़ते हैं। चलिए इस प्रश्न को देखो, छोटा है लेकिन बहुत बार पूछा गया है। सिद्ध करिए कि कॉस इनवर्स चार बटे पांच बराबर टेन इनवर्स तीन बटे चार। सिद्ध कैसे करोगे, देखो ध्यान दें, यहां पर जो लिखा है एल एच एस में, इसको हम मान लेते हैं। यहां पर कॉस इनवर्स चार बटे पांच जो लिखा है उसको हमने चलो एक्स मान लिया, ठीक है। और जब उसको एक्स मान लिया तो उसको एक्स, इसको हमने एक्स मान लिया है, इसका मतलब यह है कि इस एक्स का मान हमें टेन इनवर्स तीन बटे चार सिद्ध करके दिखा देना है। ठीक है, बिल्कुल। अब बच्चों यहां पर इसको ऐसे कर लो, कॉस इनवर्स को इधर ले जाओ, कॉस एक्स में बदल जाएगा, कॉस एक्स बराबर हो जाएगा चार बटे पांच। जब कॉस एक्स का मान हमें पता हो तो इसकी मदद से हम सेक एक्स भी ज्ञात कर सकते हैं। सेक एक्स का मान व्युत्क्रम होता है पांच बटे चार हो जाएगा, ठीक है। और जब सेक एक्स का मान पता हो तो इसकी मदद से हम यहां पर देखो टेन का भी मान ज्ञात कर सकते हैं। सूत्र हमारे पास होता है टेन स्क्वायर एक्स बराबर में one plus sec square x, है ना, one plus sorry sec square x minus one, क्या लिख सकते हैं, sec square x minus one लिख सकते हैं। टेन स्क्वायर एक्स बराबर क्या होता है, sec square x minus one होता है। सेक स्क्वायर एक्स का मान पांच बटे चार है, इसका स्क्वायर लिखो, माइनस वन लिखो, आगे पच्चीस बटे सोलह लिख दें और माइनस का एक लिखें, ठीक है। सोलह एलसीएम आ जाएगा तो पच्चीस माइनस सोलह लिखना है, पच्चीस में से सोलह घटाओ नौ, नौ बटे में सोलह। टेन स्क्वायर एक्स का मान हमने यहां पर निकाल लिया कितना, नौ बटे सोलह। अगर इसका वर्गमूल ले लिया जाए तो टेन एक्स का मान तीन बटे चार आ जाएगा। बोलो ठीक है कि नहीं। टेन एक्स बराबर हमने निकाला है कितना, तीन बटे में चार। तो यहां पर x की वैल्यू कितनी निकल के आएगी, टेन इनवर्स तीन बटे चार निकल के आएगी। X का मतलब हमने x किसको माना था, कॉस इनवर्स, कॉस इनवर्स चार बटे पांच को माना था। कॉस इनवर्स चार बटे पांच बराबर हो गया टेन इनवर्स तीन बटे चार, देखो प्रूव हो गया, ठीक है, क्लियर है। तो इस तरीके से देखो इसको करना है, बहुत बार पूछा गया है, ठीक है, क्लियर है। चलिए एक और इसी के आगे प्रश्न देखते हैं, एक और बहुत ही महत्वपूर्ण। अब आते हैं बच्चों इस खास प्रश्न पर। देखिए बहुत ही मजेदार अच्छा प्रश्न है। लिखता है tan inverse under root one minus plus x square, under root one plus x square minus under root one minus x square upon under root one plus x square plus under root one minus x square बराबर में अल्फा बटे दो। तो एक्स का मान बताइए कितना होगा। क्या करना है देखो ध्यान से, क्या करना है कि टेन इनवर्स को पहले इधर ले जाओ, तो हमें यहां पर क्या मिलेगा, अंडर रूट में मिल जाएगा one plus x square minus में under root one minus x square, और नीचे भी बटे में लिखना है under root one plus x square plus में लिखना है under root one minus x square, इधर हो जाएगा टेन अल्फा बटे दो।
ठीक है। अब एक काम करते हैं, यहां पर योगांतरानुपात की क्रिया करते हैं। क्या लिख दें यहां पर, योगांतरानुपात की क्रिया, योगांतरानुपात से क्या होता है बच्चों योगांतरानुपात की क्रिया। योगांतरानुपात की क्रिया का मतलब है पहले जो अंश लिखा है ना, अंश में अंश के बटे में लिख लो, अंश बटे अंश लिखो, हर जोड़ो हर घटाओ, ये है, ऐसे समझो, याद कर लो इसको, ऐसे याद करो कि ये अंश में लिखा है under root one plus x square minus under root one minus x square, इतना ही अंश नीचे लिखो, हर में भी वही चीज लिख दो जो अंश में लिखी है वही हर में भी आपको लिखना है, ठीक है। और अब हर को ऊपर जोड़ देना है और नीचे हर को ही घटा देना है, है ना। अंश बटे अंश, हर जोड़ो हर घटाओ, ऐसे याद कर लो, ठीक है। हर जोड़ो तो इसमें हर को जोड़ना है, under root one plus x square इसको जोड़ो, है ना, प्लस में under root one minus x square, मतलब हर को जोड़ो। अब हर को नीचे घटाओ तो ये जब घटाओगे तो ये चिन्ह पलट जाएगा, तो under root one plus x square और माइनस में हो जाएगा under root one minus x square, बराबर का निशान लगाओ और यहां पर लिखा है टेन अल्फा बटे दो, देखो इसके बटे में एक लिख सकते हो, तो टेन अल्फा बटे दो बटे में लिखो टेन अल्फा बटे दो। अब इसका जो हर है उसको जोड़ो, यहां पर हर को घटाओ, वन जोड़ो वन घटाओ, ठीक है। अब इसमें यहां पर आपको बिल्कुल स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि ये आपका कैंसिल हो रहा है, इधर ये हर में ये कैंसिल हो रहा है, तो इन दोनों को जोड़ के हमें मिल जाएगा कितना, दो under root one plus x square, और नीचे यहां पर इन दोनों को जोड़ के हमें माइनस में मिलेगा दो under root one minus x square बराबर, इधर इसको साइन कॉस में बदल के लिख सकते हो। साइन कॉस में बदला जाए तो इसको साइन अल्फा बटे दो और बटे में यहां पर लिखो कॉस अल्फा बटे दो और प्लस वन लिखा है, बिल्कुल ठीक। अपॉन में भी ऐसा ही लिख दें, साइन अल्फा बटे दो बटे में इधर लिख दें कॉस अल्फा बटे दो और माइनस का एक, ठीक है। इतनी बात क्लियर चल रही है। अब देखो यहां से दो और ये दो आपका कैंसिल हो रहा है, कर लेते हैं कैंसिल, बिल्कुल ठीक है। अब थोड़ा और आगे स्टेप बढ़ाएं तो अंडर रूट में लिखा है वन प्लस एक्स स्क्वायर, नीचे लिखा है माइनस में under root one minus x square, बराबर का निशान लगाओ और यहां पर कॉस अल्फा बटे दो, यहां भी कॉस अल्फा बटे दो, दोनों जगह से कॉमन है। कॉमन लेके दोनों कैंसिल हो जाएंगे, जो एलसीएम ऊपर आएगा जो एलसीएम नीचे आएगा बराबर आएगा, वो कैंसिल हो सकता है। तो अब यहां पर इसका हल ऐसे लिख दें, साइन अल्फा बटे दो प्लस कॉस अल्फा बटे दो, ठीक है। ऊपर से आप कॉस अल्फा बटे दो लगतम लेने हैं तो वो लगतम इस वाले से कैंसिल हो जाएगा, नीचे से भी कॉस अल्फा बटे दो लगतम होगा, कैंसिल करके हमें यहां पर मिलेगा साइन अल्फा बटे दो माइनस में कॉस अल्फा बटे दो। इतना ठीक है। चलिए अगर इतना ठीक है तो हम एक काम करते हैं, दोनों पक्षों का हम यहां पर स्क्वायर कर लेते हैं। क्या करेंगे, दोनों पक्षों का वर्ग कर लेते हैं। यहां पर लिख दें दोनों पक्षों का, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, अगर दोनों पक्षों का वर्ग किया जाए तो ये देखो अंडर रूट दोनों के खत्म, माइनस का निशान प्लस बदल जाएगा, इधर हो जाएगा वन प्लस एक्स स्क्वायर और नीचे हो जाएगा वन माइनस एक्स स्क्वायर। ध्यान से समझो, अंडर रूट दोनों पर है खत्म, ये माइनस का स्क्वायर प्लस हो जाएगा। इधर इसका भी देखो वर्ग करना है, इसका होल आप स्क्वायर लिख दो, साइन अल्फा बटे दो प्लस कॉस अल्फा बटे दो इसका होल स्क्वायर, और नीचे भी इसी टाइप में करना है, देखो साइन अल्फा बटे दो माइनस में कॉस अल्फा बटे दो का होल आप स्क्वायर। इतना ठीक है बच्चों, इतना तो मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा, यहां तक तो किसी को कोई समस्या नहीं। अब एक काम करते हैं, इसका स्क्वायर तोड़ें तो ऊपर वन प्लस एक्स स्क्वायर नीचे वन माइनस एक्स स्क्वायर बराबर में स्क्वायर तोड़ो, पहले पद का स्क्वायर कर देते हैं साइन स्क्वायर अल्फा बटे दो प्लस आगे दूसरे वाले पद का स्क्वायर करोगे तो कॉस स्क्वायर अल्फा बटे दो प्लस अब इन दोनों पदों का गुणा करके दूना करना है तो लिखना है दो साइन अल्फा बटे दो इंटू में कॉस अल्फा बटे दो। चलो नीचे भी इतना ही करना है, साइन स्क्वायर अल्फा बटे दो प्लस में लिखना है कॉस स्क्वायर अल्फा बटे दो माइनस में लिखना है दो साइन अल्फा बटे दो इंटू में कॉस अल्फा बटे दो। ठीक है, इसके बाद देखो वन प्लस एक्स स्क्वायर नीचे बटे में वन माइनस एक्स स्क्वायर लिख लें बराबर। अब देखो sine square x sine square alpha बटे दो प्लस कॉस स्क्वायर अल्फा बटे दो को हम यहां एक लिखेंगे। क्या लिखेंगे, एक। यहां देखो टू साइन अल्फा बटे दो इंटू कॉस अल्फा बटे दो साइन टू एक्स वाला फॉर्मूला है, है ना, तो इसको ऐसे लिख दें, इसको तो एक लिख दें प्लस इसको साइन टू एक्स, एक्स का मतलब क्या है अल्फा बटे दो, तो यहां पर अल्फा बटे दो जब लिखोगे दो से दो कटेगा तो केवल साइन अल्फा लिखना है, डायरेक्ट लिख देते हैं। क्या लिखेंगे, साइन अल्फा। नीचे भी बिल्कुल इसको देखो एक लिखेंगे और माइनस इसको हम साइन अल्फा लिखेंगे। ठीक है, अब हम फिर से पुनः योगांतरानुपात की क्रिया करें, फिर से हम योगांतरानुपात की क्रिया अगर अप्लाई कर दें तो लिख सकते हैं वन प्लस एक्स स्क्वायर, नीचे भी वही काम वन प्लस एक्स स्क्वायर, अंश बटे अंश लिखो, हर जोड़ो हर घटाओ। हर जोड़ना है तो क्या करना है, देखो वन माइनस एक्स स्क्वायर ऊपर जोड़ देना है, नीचे घटाना है तो निशान केवल पलट देना है, देखो है ना, और यही काम इधर भी करना है। वन प्लस साइन अल्फा लिखा है, नीचे बटे में भी वन प्लस साइन अल्फा लिखो और ऊपर हर जोड़ो नीचे हर घटाओ, तो वन माइनस साइन अल्फा ऊपर देखो जोड़ दो, नीचे घटाना है तो वन प्लस साइन अल्फा नीचे हो जाएगा, ये माइनस का ये प्लस से खत्म, माइनस एक प्लस एक खत्म, ये एक्स स्क्वायर माइनस का है ये प्लस का खत्म, माइनस एक प्लस एक खत्म, एक एक जोड़ो दो एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर दो एक्स स्क्वायर बराबर, इधर देखो एक और एक दो बटे नीचे देखो, नीचे हमें मिल जाएगा दो साइन अल्फा मिलेगा। इतनी बात ठीक है बच्चों, दो से दो कैंसिल कर दो, यहां भी दो से दो कैंसिल करो, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, एक्स स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, साइन अल्फा हो जाएगा। भाई वर्गमूल लें तो एक्स बराबर plus minus under root sine alpha लिख दो। ये है बच्चों इसका आंसर, ठीक है। आपसे पूछा है एक्स का मान बताओ, तो एक्स का मान क्या लिखना है, अंडर रूट साइन अल्फा लिखना है। ये है बच्चों इसका आंसर, ठीक है। ये भी काफी बार पूछा गया है, ये सब बच्चों बहुत बार पूछे गए सारे प्रश्न हैं, ठीक है। तो चलिए इसको भी नोट करो, इसको भी नोट करो। अब बढ़ते हैं एक और अगले प्रश्न की ओर, ठीक है। जल्दी से इसको नोट करो। इसके बाद एक और जो कि बिल्कुल एकदम बहुत ही मजेदार, बहुत ही मजेदार प्रश्न है। चलिए इसको रब कर लेते हैं और एक अगला प्रश्न लेते हैं। देखिए अगला प्रश्न ऐसा लिखा है कि ये हमारे पास यदि sine pi cos theta, sine pi cos theta बराबर में दिया गया है कॉस पाई साइन थीटा, तो, तो सिद्ध करो, सिद्ध करो, क्या सिद्ध करना है? देखो बहुत ही मजेदार बच्चों प्रश्न है। कहता है सिद्ध करो थीटा बराबर एक बटे दो साइन इनवर्स तीन बटे चार, ये हमें सिद्ध करके दिखाना है। दिया गया है साइन पाई कॉस थीटा बराबर कॉस पाई साइन थीटा, तो कहता है सिद्ध करके दिखाओ थीटा बराबर एक बटे दो साइन इनवर्स तीन बटे चार। कैसे करोगे, ध्यान से समझो। इसको हम देखो बच्चों ऐसे कर सकते हैं कि हम पहले ये लिख लेते हैं कि हमें जो दिया गया है वो पहले लिखें। दिया गया है sine pi cos theta, sine pi cos theta बराबर में कॉस पाई साइन थीटा, ये तो हमें देखो दिया गया है, ठीक है। और इसको हम क्या ऐसा लिख सकते हैं, देखो साइन पाई कॉस थीटा हमारा ज्यों का त्यों लिख दें, इसको हम यहां पर कॉस की जगह पर अगर साइन लिखना चाहें तो sine pi by two minus pi cos theta pi sine theta, यहां पर इसको ऐसा लिख दें तो मेरे ख्याल से फिर किसी को कोई समस्या वाली बात तो है नहीं। ध्यान से समझो, देखो sine pi by two minus इसको थीटा मानो, दिमाग में थीटा मान लो, sine pi by two minus theta बराबर कॉस थीटा। देखो अगर ये थीटा है तो फिर यही थीटा है ना, तो इस कॉस थीटा को हमने sine pi by two minus theta के फॉर्मेट में लिख लिया। इसका लिखने का फायदा क्या है, इसका लिखने का फायदा ये कि साइन से ये साइन कैंसिल होगा तो पाई कॉस थीटा तो यहां मिल जाएगा, बराबर में इधर हो जाएगा pi by two minus pi sine theta हो जाएगा। अब देखो बच्चों हर एक पद में दोनों पक्षों में पाई से भाग चला जाएगा, तो जब पाई से भाग करोगे तो यहां बचेगा कॉस थीटा, बराबर इधर पाई से भाग करोगे एक बटे दो, इधर पाई से भाग करोगे तो साइन थीटा केवल बचेगा, ठीक है। अब यहां पर देखो इस साइन थीटा को इधर ले आओ तो इसके साथ ये जुड़ जाएगा, साइन थीटा हो जाएगा प्लस में कॉस थीटा लिखना है बराबर इधर एक बटे दो लिखना है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे कि दोनों पक्षों का वर्ग कर दें। क्या करें, दोनों पक्षों का वर्ग करें। वर्ग करने पर क्या होगा, देखो sine theta plus cos theta और इसका होल अप स्क्वायर हो जाएगा, इधर एक बटे दो और इसका भी देखो स्क्वायर हो जाएगा। स्क्वायर करते ही देखो इसको ऐसे लिख सकते हैं, <clears throat> साइन का स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा लिखो प्लस कॉस स्क्वायर थीटा लिखो प्लस में टू साइन थीटा इंटू में कॉस थीटा लिखो और बराबर में ये एक बटे दो का स्क्वायर एक बटे चार लिखो, ठीक है। <clears throat> कोई समस्या? अब देखो इसको हम यहां पर sine square theta plus cos square theta को हम लिख देते हैं एक प्लस में टू साइन थीटा इंटू में कॉस थीटा और इधर बराबर एक बटे चार, ठीक है। बच्चों एक बात ध्यान से और समझने वाली है, अगर हम यहां पर, क्योंकि हमें तो ये प्रूव करके दिखाना है, ये हमें प्रूव करके दिखाना है, ठीक है, तो थोड़ा सा, थोड़ा सा अगर दिमाग और एक्स्ट्रा लगाना पड़ेगा, क्या कि अगर इसको हम यहां प्लस कर दें तो कोई समस्या तो नहीं है। देखो sine pi by two plus theta बराबर भी कॉस थीटा ही होता है, sine pi by two plus theta बराबर भी कॉस थीटा होता है, तो यहां इस हिसाब से कॉस थीटा को हम sine pi by two plus theta format में लिख सकते हैं, कोई समस्या नहीं। इसको ऐसा लिखने से फायदा ये होगा कि यहां पर साइन कैंसिल होगा तो ये अब आपके पास क्या होगा, pi by two plus pi cos pi sine theta, ठीक है। या पाई कॉमन लेके कैंसिल करोगे तो यहां पर ये प्लस होगा, इधर ले आओगे तो ये माइनस हो जाएगा, है ना, ये हमारा माइनस में हो जाएगा साइन थीटा प्लस में कॉस थीटा, इसका स्क्वायर इस तरीके से लिख सकते हो। जब स्क्वायर करोगे तो देखो माइनस का square plus sine square theta plus cos square theta, अब इन दोनों का गुणा करके दूना करोगे तो माइनस में ये आएगा, है ना, ये आएगा माइनस में और ये भी हमारा आएगा माइनस में, इतना ठीक है। Sine square theta plus cos square theta को एक लिख लिया और ये हमारा ज्यों का त्यों और बराबर में एक बटे चार, तो वन माइनस क्या इसको भी तो लिख सकते हो साइन टू थीटा। देखो साइन टू थीटा का ये फॉर्मूला हो गया बराबर में एक बटे चार। इसको थोड़ा और आगे बदलो तो ये इधर ले जाओ, ये इधर ले जाओ, तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं साइन टू थीटा बराबर one minus one upon four लिख सकते हैं। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं साइन टू थीटा बराबर तीन बटे चार लिख सकते हैं। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं टू थीटा बराबर में साइन इनवर्स तीन बटे चार लिख सकते हैं, और इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि एक बटे दो साइन इनवर्स तीन बटे चार लिख सकते हैं, जो हमसे प्रूव करवाया गया है। ध्यान से देखो यही प्रूव करवाया गया है, थीटा बराबर एक बटे दो साइन इनवर्स तीन बटे चार, करेक्ट है। ये है बच्चों इसका आंसर। यहां लिख देते हैं प्रूव्ड।
तो बच्चों ये जो हमने आपको यहाँ पर प्रश्न करवाए हैं वो पिछली वर्षों में काफी बार रिपीट किए गए सारे प्रश्न हैं, है ना। बहुत अच्छे प्रश्न हैं, इनको आप अच्छे तरीके से पढ़ लो। हम ये नहीं कहते कि बस इन्हीं से, अ, पढ़ के आपका काम होगा। वैसे उम्मीद यही है कि इसी में से आना चाहिए, लेकिन बाकी अगर आप ज़्यादा और तैयारी करोगे तो और ज़्यादा मजा आएगा। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा तैयारी करो और ज़्यादा, है ना। अगर इनके सभी प्रश्नों के हल चाहते हो तो, अ, मनी जो आपकी टेक्स्ट बुक है, एनसीईआरटी बुक है, उसके हल चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, उस एक्सरसाइज के क्वेश्चनों पर जाओ और वहां पर आप पूरे पूरे क्वेश्चनों को हल करके बाकी और क्वेश्चनों की भी तैयारी कर सकते हो। ठीक है बच्चों, तो आज के लिए फिलहाल इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। इन प्रश्नों को अच्छे से कंप्लीट करोगे। इसके बाद जो अगला तीसरा चैप्टर आएगा, है ना, जिसको कहते हैं सार्डिक, है ना, सार्डिक का व्यू, तो उसके लिए हम अगले वाले वीडियो में उसकी चर्चा करेंगे, उसके भी पूरी डिटेल और उसके सारे एग्जाम्पल, और उससे आगे वाली क्लास में हम आपके सभी उसके भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाएंगे। ठीक है बच्चों, आज के लिए फिलहाल इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो को लाइक नहीं किया तो जरूर करें, चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। ठीक है, खुश रहो, मस्त रहो, पढ़ते जरूर रहो। Bye bye.